जकर्याह भविश्यवक्ता की पुस्तक अध्याय पांच फिर मैंने जो आखे उठाए तो क्या देखा कि एक लिखा हुआ पत्र उड़ रहा है। दूत ने मुझसे पूछा कि तुझे क्या देख पड़ता है। मैंने कहा मुझे एक लिखा हुआ पत्र उड़ता हुआ देख पड़ता है। जिसकी लंबाई बीस हात और चवडाई दस हात की है। तब उसने मुझसे कहा यह वह शाप है जो इस सारे देश पर पड़ा चाहता है। अर्थात जो कोई चोरी करता है वह उसकी एक और लिखे हुए के अनुसार मैल की नाई निकाल दिया जाएगा। खाने वाले के घर में घूस कर ठहरेगा और उसको लकड़ी और पत्थरों समेत नाश कर देगा। तब जो दूद मुझसे बाते करता था उसने बाहर जाकर मुझसे कहा आखे उठा कर देख कि वह क्या वस्तु निकल जा रही है। मैंने पूछा कि वह क्या है। उसने कहा वह वस्तु जो निकल जा रही है वह एक एपा का नाप है। उसने फिर कहा सारे देश में लोगों का यही रूप है। फिर मैंने क्या देखा कि किककार भर शिशे का एक बठखरा उठाया जा रहा है। और यहां एक स्तुरी है जो एपा के बीच में बैठी है। और दूत ने कहा इसका अर्थ दुष्टता है और उसने उस्तुरी को एपा के बीच में दबा दिया। और शिशे के उस बठखरे को लेकर उससे एपा का मुह ढाप दिया। तब मैंने जो आखे उठाए तो क्या देखा कि दो स्तुरीया चली आती हैं जिनके पंख पौन में फैले हुए हैं और उनके पंख लग-लग के से हैं और वे एपा को आकाश और फुथ्वी के बीच में उड़ाए लिये जा रही है। तब मैंने उस दूच से जो मुझसे बाते करता था पूछा कि वे एपा को कहा लिये जाती है। उसने कहा शिनार देश में लिये जाती है कि वहां उसके लिए एक भवन बनाए और जब वह तयार किया जाए तब वह एपा वहां अपने ही पाए पर खड़ा किया जाएगा। झाल झाल